Hello my dear students and welcome to Dream Classes. मैं राहुल सर हार्दिक अभिनंदन करता हूं आज के इस वीडियो में आप सभी का। और अभी बच्चों हम पढ़ रहे हैं क्लास 12 फिजिक्स, वैद्युत आवेश और क्षेत्र। स्पेशल क्लास आज होने वाला है, बहुत ही स्पेशल क्लास है। जल्दी जल्दी से आप सभी लोग हमारे साथ जुड़ जाइए, कनेक्ट हो जाइए आज की इस स्पेशल क्लास में। टॉपिक क्या है my dear student? Electric charge and field. जी हाँ, वैद्युत आवेश और क्षेत्र, क्लास 12 फिजिक्स। और हमने पिछले क्लास में पढ़ा था कि sir ji when the charge is on rest, जब आवेश रुका हुआ हो तो उसका अध्ययन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर करते हैं, स्थिर वैद्युतिकी के अंदर करते हैं। तो अभी हम हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का बहुत ही स्पेशल पार्ट पढ़ रहे हैं, और चाहे वो एक वीक स्टूडेंट हो या स्ट्रांग हो, उससे कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये क्लास सबके लिए स्पेशल होगा और सबको समझ में भी आएगा। चलिए हमारे साथ जल्दी जल्दी से जुड़ जाइए ताकि क्लास की हम शुरुआत कर सकें। तैयार हैं आप सभी लोग? बहुत बढ़िया। देख लो, चैप्टर का नाम आपने देख लिया, वैद्युत आवेश और क्षेत्र। और चलिए शुरू करते हैं। ये दूसरा क्लास है वैद्युत आवेश और क्षेत्र का, और बहुत ही बेहतरीन ढंग से दूसरे क्लास की शुरुआत हम करने वाले हैं यहां से। जी हां, यहां से हम दूसरे क्लास की शुरुआत करते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। इसको हम कहते हैं आवेश का गुण, ठीक है, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। सभी बच्चे अपनी कॉपी में हेडिंग बनाएंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज। हिंदी में क्या कहेंगे बच्चा बाड़ी? आवेश के गुण। आइए आवेश के क्या क्या गुण हैं। आवेश आपने सुना होगा, जिसके चारों ओर हमें जो है विद्युतीय और चुंबकीय क्षेत्र का जो है अनुभव होता है, ठीक है, और उत्पन्न भी किया जा सकता है और अनुभव भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आवेश के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है। अब आवेश के गुणों के बारे में पढ़िए, प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज के बारे में आइए सीखते हैं कि क्या है प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज और किस तरह से इसको हम यूज में लाएंगे और ये इसकी क्या क्या जो है। सबसे पहले शुरू करते हैं आवेश। हमें पता है कि आवेश जो होता है वो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों होता है, इसलिए हमने first properties of properties of charge में, ठीक है, आवेश के गुण में हमने सबसे पहला पॉइंट क्या रखा है, वो रखा है कि सर जी आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। हमने पढ़ा था कि आवेश पॉजिटिव भी होता है, निगेटिव भी होता है। जब एक आवेश पॉजिटिव हो और एक निगेटिव हो तो अट्रैक्शन होता है, आकर्षण होता है। जब दोनों पॉजिटिव हो, ठीक है, सॉरी, जब दोनों पॉजिटिव हो, ठीक है, तो क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है। और अगर जब दोनों निगेटिव हो तब भी प्रतिकर्षण होता है। यानी हमने आवेश के बारे में पढ़ा था my dear students कि आवेश के समान गुणों में प्रति, समान आवेशों के बीच प्रतिकर्षण, सॉरी माफी चाहेंगे, समान आवेशों में प्रतिकर्षण और असमान आवेशों में आकर्षण होता है। यह आवेश का सबसे पहला गुण होता है, ठीक है। तो आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। आवेश एक अदिश राशि है। कैसी राशि है? स्केलर एंड वेक्टर आपने पढ़ा होगा, अदिश और सदिश, ठीक है, इलेवेंथ में भी हमें पढ़ना है। तो याद रखिएगा my dear students कि आवेश जो है एक अदिश राशि का उदाहरण है। कहा है, कहा गया कि आवेश संरक्षी होता है। जी हाँ, याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है कि आवेश क्या होता है, संरक्षी होता है। क्या होता है बच्चा? आवेश संरक्षी होता है। फिर फोर्थ पॉइंट में कहा गया है कि आवेश जो है ये आवेश जो है वो अपने योगात्मक गुणों का पालन करता है, ठीक है। और एक बात सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा कि आवेश जो है वो क्वांटाइज्ड होता है, क्वांटमीकृत होता है। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है और पूछा जाता है कि आवेश, अ, कि, आवेश जो होता है वो किस तरह का होता है, तो पूछा जाए, बोला जाएगा तो आप बोलिएगा कि सर आवेश क्वांटमीकृत होता है, क्वांटाइज्ड होता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात कही गई है। फिर याद रखिएगा बच्चों कि आवेश का परिमाण जो है वो वेग पर, वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। और इसको जो है वो आवेश के अचरता का गुण कहते हैं। प्रश्न एक ऑब्जेक्टिव अगर आपसे बन जाए कि बताओ आवेश का परिमाण जो है वो वेग से उसका कोई रिलेशन नहीं है, आवेश का परिमाण वेग इसके ऊपर निर्भर नहीं करता है, ये आवेश के कुछ किस गुण का उदाहरण है। कहेंगे सर आवेश का परिमाण अगर वेग के ऊपर निर्भर ना करे तो इसको हम कहते हैं आवेश के अचरता का गुण, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो कि इसे हम आवेश के अचरता का गुण भी कहते हैं। आवेश जो है वो स्थानांतरणीय होता है। जी हाँ, आपको भी पता है कि आवेश को एक जगह से दूसरे जगह पर हम ले जा सकते हैं, ठीक है। मान लो कि इस तार में आवेश है तो हम किसी और में भी धारा प्रवाहित कर सकते हैं। तो आवेश जो है वो स्थानांतरणीय होता है। और आप फिजिक्स की पूरी तैयारी हमारे एप्लीकेशन के थ्रू भी कर सकते हैं। DREAM CLASSES का जो हमारा एप्लीकेशन है, ठीक है, DREAM CLASSES official application, video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। वहां पे क्विज करवाया जा रहा है जी बिल्कुल फ्री में। एक आवश्यक सूचना आपको देना था कि अगर आपको, अगर आप एक टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के साथ साथ COMPETATIVE के स्टूडेंट भी बनने वाले हैं, ठीक है, और अभी तो आपका बोर्ड है, आपको हमें पता है, तो आप वहां पे फ्री में क्विज कर सकते हैं। ट्वेल्थ के सभी सब्जेक्ट, टेंथ इलेवन सभी के फ्री, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी पैसा नहीं लग रहा है। Physics, chemistry, bio, math, Hindi, Hindi English सबका क्विज आपको फ्री में करना होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, DREAM CLASSES official learning app है, आप वहां पे जाइए, डेली क्विज में जाइए, बिल्कुल फ्री में, सब्जेक्ट वाइज कि भाई किस चीज का क्विज करना है आप फ्री में कर सकते हैं, ठीक है। यहां पर देखिए कि आवेश का अस्तित्व द्रव्यमान के बिना संभव नहीं है, यानी सिंपल सी बात है कि जहां आवेश है वहां द्रव्यमान है। Point to be noted my dear student, जहां आवेश है वहां द्रव्यमान का होना अनिवार्य है, परंतु, परंतु जहां द्रव्यमान है वहां आवेश रहे या नहीं रहे कोई मैटर नहीं करता। इसलिए यहां पे लिखा गया है कि आवेश का जो अस्तित्व है वो द्रव्यमान के बिना संभव नहीं है, परंतु द्रव्यमान का अस्तित्व आवेश के बिना, द्रव्यमान का अस्तित्व आवेश के बिना संभव है। That's very important topic, that's very important point, ये आपके लिए है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको ऑब्जेक्टिव बना के यहां पर देगा, ठीक है, कि आवेश का अस्तित्व जो है वो द्रव्यमान के बिना तो संभव नहीं है। तो क्या द्रव्यमान भी ऐसा है? कहेंगे जी नहीं सर, द्रव्यमान का अस्तित्व आवेश रहे या ना रहे उससे कोई दिक्कत नहीं है, द्रव्यमान का अपना एक खुद का अस्तित्व होता है। यहां तक सभी बच्चे समझ चुके हैं, हम आगे बढ़े। एक बार हाँ ना कर दे सभी ताकि हम आगे बढ़ सके। चलो क्लियर है बच्चा, वेरी गुड।
क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल समझ में आ रहा है। मजा मजे में इस क्लास को आप करें। और ये DREAM CLASSES बहुत ही प्यारा सा प्लेटफॉर्म है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया तो बिल्कुल कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग वेरिएंट के टीचर आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। और मैं ऑनर ऑफ DREAM CLASSES, ठीक है, मैं इस मंच का संचालक हूँ और आपको बेहतरीन ढंग से एक लंबी रेस का घोड़ा बनाने वाला हूँ, you don't worry, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और एक बात और याद रखिए, मैं एक बातें बार-बार कहता हूं कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। भाई लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा कहा गया था ये कविता, और बहुत ही बेहतरीन है। इसके, इसके कदमों पर आप चले, आप, आप सफलता जरूर पाएंगे। Now that's very important question, बहुत शानदार प्रश्न, बहुत ही शानदार प्रश्न आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर आ चुका है और उम्मीद है कि बहुत चाव से आप इसको पढ़ने वाले हो। एम आई राइट? बहुत चाव से आप इसको पढ़ने वाले हैं बच्चे, बहुत चाव से आप इसको पढ़ने वाले हो। सवाल बहुत ही बेरी, बहुत ही बेहतरीन सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर। आवेश और द्रव्यमान के बीच तुलना, comparison between charge and mass, ठीक है, comparison between charge and mass. आइए भाई, क्या आवेश और द्रव्यमान के बीच क्या अंतर है, क्या क्या तुलनाएं की गई है इन दोनों के बीच में हम जानते हैं। आवेश हमें पता है, अभी अभी हमने डिस्कस किया कि सर जी आवेश जो होता है my dear student positive और नेगेटिव दोनों होता है। हमने अभी अभी बोला कि आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। अगर एक धनात्मक एक ऋणात्मक हो, वही मैग्नेट वाला चुंबक वाला रूल, एक धनात्मक और एक ऋणात्मक, दोनों धनात्मक दोनों ऋणात्मक, एक ऋणात्मक एक धनात्मक, यानी आवेश के समान गुणों में प्रतिकर्षण और असमान गुणों में आकर्षण होता है। तो हमने कहा कि सर जी आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। अरे द्रव्यमान का क्या है, ज्यादा से ज्यादा आपका वजन जीरो होगा। नेगेटिव कोई कहा गया कि किसी किस वस्तु का वजन माइनस पांच के जी है, माइनस दो ग्राम है, यानी आवेश तो भाई पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होता है, लेकिन हमें पता है कि द्रव्यमान जो है वो हम कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता, ऑलवेज पॉजिटिव, हमेशा धनात्मक। और हाँ, इस, इस क्वेश्चन को बताने से पहले आप याद रखिएगा कि ये दो नंबर का आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए वायरल है जी, ये दो नंबर के लिए आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए तय मानकर चलो कि यही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछेगा। कॉपी में नोट कर लिया। आवेश संरक्षणीय होता है, अभी अभी हमने बोला कि आवेश जो होता है संरक्षी होता है, द्रव्यमान संरक्षित नहीं होता। अभी हमारे पास द्रव्यमान है दस केजी, अब जरूरी नहीं कि वो दस है तो दस ही रहेगा। मान लो कि अभी हम साठ के हैं तो पचपन भी हो सकता है, पैंसठ भी हो सकता है, बासठ भी, मतलब ये इसको हम संरक्षित करके किसी जगह नहीं रख सकते। चलो अभी हमारा वजन साठ केजी है, कहीं पे ले जाके रख देते हैं, वो साठ रहेगा, जब हमारा वजन कमेगा तो उधर से लेकर निकाल लेंगे।
That's not fair, that's not possible, ठीक है। यानी सिंपल सी बात है my dear student कि द्रव्यमान संरक्षित नहीं होता है। यहां तक क्लियर है। कहा गया है कि आवेश का परिमाण वेग पर निर्भर नहीं करता है। सिंपल सी बात है, अभी अभी हमने डिस्कस भी किया था आवेश के बारे में कि आवेश का जो परिमाण है वो वेग पर निर्भर नहीं करता है। लेकिन याद रखिएगा कि द्रव्यमान का जो परिमाण है, ये लाइन यहां पे छूट गया है, ठीक है, हाँ, द्रव्यमान का, कण का द्रव्यमान जो है वो वेग पर निर्भर करता है, यानी आवेश का परिमाण जो है वो वेग पर निर्भर नहीं करता है, लेकिन इसका करता है। ये पॉइंट इधर छूट गया, पर कोई बात नहीं, हम तो ऐसे भी समझ सकते हैं। आवेश का अस्तित्व, सॉरी, द्रव्यमान का अस्तित्व आवेश के बिना संभव है, लेकिन हमें इधर अभी अभी हमने पढ़ा था कि द्रव्यमान, सॉरी, आवेश का अस्तित्व द्रव्यमान के बिना पॉसिबल नहीं है। लिख लीजिएगा यहाँ पे बच्चे, यहाँ पे आप लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में कि आवेश का अस्तित्व द्रव्यमान के बिना संभव नहीं है, परंतु द्रव्यमान का अस्तित्व आवेश के बिना संभव है, पॉसिबल है। कहा गया है कि द्रव्यमान क्वांटमीकृत नहीं होता, और अभी अभी हमने पढ़ा कि सर जी आवेश, यहां देखो लिखा हुआ है, आवेश जो है वो क्वांटमीकृत होता है। तो ये सारे difference between each other, mass and charge, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कितने मार्क्स दिलाएगा आपको बोर्ड में? दो नंबर दिलाएगा, और इतना लिखने से दो नंबर आता है, ठीक है। वो आपने पढ़ा होगा बच्चे, ठीक है, कि भाई जो चीजें अगर हमें कम समय में अच्छे मार्क्स देती है तो उन चीजों पर हमारा ध्यान जो है, हमारा फोकस जो है वो जाना चाहिए। क्लियर है? Done, very good. चलिए नाउ शुरू करते हैं अगला टॉपिक। यहां देखिए, principle of conservation of charge, नाम बड़ा प्यारा है, पढ़ाने में मजा आएगा। Principle of conservation of charge. एक कमेंट हम चाहेंगे कि बच्चे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए कि ये क्लास आपको हमारे थ्रू कैसा लगा, गुड, बेटर या बेस्ट। ये तीन ऑप्शन मैंने, या बैड भी लिख सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं समझ में आया, हम आपको संतुष्ट नहीं कर पाए, तो ऑब्वियसली मेरे बोलने से पहले ही आप बैड लिखोगे, एम आई राइट। लेकिन हम देखना चाहते हैं भाई कितने बच्चे संतुष्ट हैं, कितने बच्चे संतुष्ट नहीं है। तो नीचे कमेंट बॉक्स में, अ, नीचे लाइव चैट में नहीं, कमेंट बॉक्स में, ठीक है, कमेंट बॉक्स में तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन है, गुड, बेटर, बेस्ट, बैड। चार में से कोई भी एक चूज कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आवेश के संरक्षण का सिद्धांत, पहले पूरी क्लास कर ले फिर, ठीक है। Principle of conservation of charge, देखिए, ठीक है, कहा गया है कि किसी भी विलगित निकाय के अंदर, हमें एक सेकेंड का आप समय दीजिए, आपको एक बेहतरीन चीज हमें बताना है, ठीक है। थोड़ा सा आप हमारे साथ बने रहिए और बहुत ही लाजवाब चीज हम आपके सामने रखने वाले हैं, ठीक है। बस हमें थोड़ा सा समय दीजिए, बस दस सेकेंड दीजिएगा, बस बस हो गया बच्चों, थोड़ा सा हमें समय दीजिए और ठीक है, मैं कुछ यहां से आपके सामने शेयर करना चाहता हूं। हाँ बस चलिए करें, हाँ चलिए, थैंक यू। कहा गया है आवेश के संरक्षण का सिद्धांत, किसी भी विलगित निकाय के अंदर, किसी भी विलगित निकाय के अंदर किसी भी प्रक्रिया के द्वारा आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है। प्रक्रिया से पहले और प्रक्रिया के बाद आवेश का परिमाण समान होता है, इक्वल होता है, और इसे ही हम आवेश के संरक्षण का सिद्धांत, conservation, principle of conservation of charge. ठीक है, अब देखिए ये एक सवाल है सर, ये विलगित निकाय क्या है? तो विलगित निकाय उस स्थान को कहते हैं जहां पर आवेश का, आवेश का गमन नहीं होता है। ठीक है, मतलब जहां आवेश का प्रवेश आप बिल्कुल वर्जित है, मतलब नहीं होता, मतलब जहां आवेश तक नहीं जा सकता उसे हम विलगित निकाय कहते हैं। तो कहा गया किसी भी विलगित निकाय के अंदर किसी भी प्रक्रिया के द्वारा जब आवेश जाएगा ही नहीं तो भाई आवेश को ना तो उत्पन्न करेंगे, जब जाएगा ही नहीं तो उत्पन्न कैसे करेंगे, और जब उत्पन्न ही नहीं करेंगे तो भाई नष्ट कहां से होगा, चीजें उत्पन्न होगी फिर तो नष्ट होगी। ठीक है, तो प्रक्रिया से पहले और प्रक्रिया के बाद आवेश का परिमाण, जब अंदर गया ही नहीं है तो बाहर ही नहीं आएगा, बाहर ही नहीं आएगा तो नष्ट ही नहीं होगा, तो जितना पहले था उतना अभी रहेगा। तो वही कहा गया है कि प्रक्रिया से पहले और प्रक्रिया के बाद आवेश का परिमाण बिल्कुल इक्वल होता है, समान होता है, और इसे ही हम क्या कहते हैं, आवेश के संरक्षण का सिद्धांत, principle of conservation of charge. क्या आप समझे? किसी भी विलगित निकाय के अंदर किसी भी प्रक्रिया से आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है। ठीक है, प्रक्रिया से पहले और प्रक्रिया के बाद आवेश का परिमाण बिल्कुल समान होता है, और इसे ही हम आवेश के संरक्षण का सिद्धांत। ये आपके लिए बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है और यहां से आपको दिलाएगा ये क्वेश्चन कितना मार्क्स, आई मीन ये आपको देगा टू मार्क्स। कितना जी? यहां से भी देखिए दो दो नंबर के दो क्वेश्चन हमने गैस कर दिया आज के क्लास में, दो दो नंबर के दो प्रश्न बोर्ड एग्जाम के लिए गैस हो चुका है ऑलरेडी। ठीक है, दो दो नंबर के दो प्रश्न बोर्ड एग्जाम के लिए गैस हो चुका है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप पढ़ते हैं या नहीं। ठीक है बच्चों, रेडी, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, आई होप कि ये बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, principle of conservation of charge, आवेश के संरक्षण का सिद्धांत। ना तो आवेश जाएगा ना तो निकलेगा, जब निकलेगा नहीं तो नष्ट कहां से होगा, तो जब नष्ट नहीं होगा तो जितना परिमाण पहले था उतना परिमाण बाद में रहेगा, और उसे ही हम क्या कहते हैं, आवेश के संरक्षण का सिद्धांत, principle of conservation of charge. Now let's start the topic. अच्छा, इसके बारे में भी थोड़ी जानकारी दे दे। ये हेल्पलाइन नंबर है, ठीक है, इन दोनों के लिए, और इसी एप्लीकेशन के थ्रू आप फ्री में क्विज कर सकते हैं। एप्लीकेशन का नाम क्या है? DREAM CLASSES लाइव। ये बहुत जल्द इसका नाम चेंज होकर DREAM CLASSES OFFICIAL हो जाएगा। इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जी, नहीं तो आप खुद प्ले स्टोर में सर्च करिए, हमारी ये फोटो यहाँ लगी रहेगी, आप इसके ऊपर क्लिक करिएगा, इंस्टॉल करके साइन इन। पासवर्ड के लिए अगर परेशान है तो पासवर्ड आप खुद से कुछ भी दे सकते हैं, नंबर सिस्टम और अल्फाबेट मिला के, ठीक है। मतलब इसको साइन इन करके आप यहाँ से क्विज कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, पूरा एक साल कोई पैसा नहीं लग रहा है, क्विज स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, वो आपका काम है। चलिए आवेश का क्वांटमीकरण, बहुत बेहतरीन topic, quantization of charge, quantization of charge, आवेश का क्वांटमीकरण। कहा गया है आवेश का परिमाण जो है वो इलेक्ट्रॉन का पूर्णांकी गुणज होता है, जिसको हम कहते हैं इंटीग्रल मल्टीपल होता है, और इसे ही क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, आवेश का क्वांटमीकरण कहा गया है। Now let's start my dear student. आवेश का क्वांटमीकरण, इसके बारे में बहुत ही सिंपल सा, दो तिया छह नंबर, ये कितना नंबर दिलाएगा आपके बोर्ड के एग्जाम में? जी हाँ, देखिए जो जितना नंबर दिलाएगा वो बिल्कुल हम लिख देते हैं। मतलब आपको पता है ना कितने सारे टू मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें से अगर, अगर मैं मेरे क्लास में ये सब क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है तो फिर बल्ले बल्ले है आपका। तो आवेश का क्वांटमीकरण, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, आवेश का परिमाण इलेक्ट्रॉन का पूर्णांकी गुणज यानी इंटीग्रल मल्टीपल होता है, और इसे ही हम आवेश का क्वांटमीकरण कहते हैं, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चा? आवेश का क्वांटमीकरण, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। क्लियर है? आवेश का परिमाण इलेक्ट्रॉन का पूर्णांकी गुणज होता है, याद रखिएगा। और यहां पर एक फॉर्मूला याद रखिएगा कि quantization of charge Q is equal to होता है प्लस माइनस, यानी ये फॉर्मूला जरूर लिखिएगा, ठीक है, जहां आपको Q आवेश दिख रहा है और N नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक दो तीन, ठीक है, जो भी आप दे सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ में आया? इतना अगर आप लिखते हैं कितने मार्क्स आएंगे? दो मार्क्स, दो तिया छह मार्क्स आज के क्लास में। अगर आप इस वीडियो को शेयर नहीं करेंगे अपने दोस्तों के साथ तो हमें समझ में आएगा कि जिस, जिस दोस्त को आप ये शेयर नहीं कर रहे हो आप उसको दोस्त समझ ही नहीं रहे, वो तो दुश्मन है आपके लिए। एम आई राइट? तो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, आवेश का क्वांटमीकरण समझ चुके हैं बिल्कुल। और आप हमारे साथ दो हज़ार तेईस के लिए द्रोणाचार्य बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो हमारे एप्लीकेशन पर स्टार्ट हो चुका है, पूरा एक साल लाइव पढ़ाया जाएगा उस एप्लीकेशन पे, ठीक है। Now let's start. ओहो, कूलम्स लॉ, अब दो तिया छह नहीं, दो चक्के आठ हो जाएगा, क्योंकि ये भी दो नंबर का पूछता है एग्जाम में। बोर्ड मॉडल क्वेश्चन, अब बताने की जरूरत नहीं, सबको पता है सर कूलम्स लॉ दो नंबर पूछता है। तो दो तिया छह प्लस दो आठ, आठ नंबर का आज के क्लास में कर चुके हैं क्लियर। मतलब इसको पढ़ाने के बाद टोटल आठ नंबर आपका खत्म। अब इसको शेयर नहीं करेंगे तो फिर समझ जाएंगे कि भाई आपके जो दोस्त हैं वो दोस्त हैं नहीं, वो तो दुश्मन है। बाद में देख लेना जी को, कौन कौन शेयर नहीं कर रहा है। कूलम्स लॉ समान, देखिए कूलम के दो नियम होते हैं, बात क्लियर, ठीक है। कूलम के दो नियम होते हैं, दोनों के बारे में बेहतरीन ढंग से समझिए। आप इतना लिखिएगा, अगर बोर्ड वाला एग्जामिनर आपको दो में दो नहीं देना तो आप मेरा नाम ले लेना वहां पे कि भाई राहुल सर ने बोला था कि ये दो नंबर का आएगा और आया भी है, फिर भी आप दो देने के जगह एक और डेढ़ दे रहे हो। इतना लिखना, इतना नहीं, इतना लिखने के बाद दो नंबर की जिम्मेदारी हमारी है, दो नंबर आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। लिख के ले लो, ठीक है, दस्तखत करवा लो, ठीक है बच्चा।
कुलम्स लॉ, कुलम का नियम, भाई कुलम साहब ने क्या कहा था, आइए सुनते। समान आवेशों में प्रतिकर्षण। देखो समान आवेशों में प्रतिकर्षण ये भाई सदियों से चला रहा है, कुलम के आने से पहले ही समान आवेशों में प्रतिकर्षण और असमान आवेशों में अति आकर्षण। कहिएगा सर कैसे? एक स्त्री का एक सॉरी एक पुरुष का आकर्षण हमेशा एक स्त्री के तरफ होता है, और पुरुष जो है वो पुल्लिंग होता है और स्त्री जो है वो स्त्रीलिंग होता है, यानी असमान आवेशों में आकर्षण। कभी पुरुष पुरुष की ओर आकर्षित हुआ है, स्त्री स्त्री की ओर आकर्षित हुआ है, हुई है? That's not possible. तो असमान आवेशों में आकर्षण यानी मेल और फीमेल का आकर्षण, मेल मेल का प्रतिकर्षण, फीमेल फीमेल का प्रतिकर्षण। दो महिलाएं आपस में लड़ सकती है, प्रेम कभी नहीं कर सकती। दो पुरुष आपस में लड़ सकते हैं लेकिन कभी प्रेम नहीं कर सकते। ये तो भली भांति आप जानते हो, अभी बच्चे हो, नादान हो, धीरे धीरे जब आप बढ़ेंगे, जीवन में विकास करेंगे तो चीजों को समझेंगे। एम आई राइट? तो कहा गया है कि समान आवेशों में प्रतिकर्षण तथा असमान आवेशों में भाई अट्रैक्शन होता है, आकर्षण होता है, और ये कूलाम का पहला नियम है। समान आवेश, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं लाइक चार्जेस, समान आवेश यानी प्लस प्लस माइनस माइनस, इसमें क्या होगा बच्चा? इसमें होगा प्रतिकर्षण, ठीक है, इसमें क्या होगा? प्रतिकर्षण। असमान आवेश जिसको हम बोलते हैं अनलाइक चार्ज, यानी एक प्लस माइनस और एक माइनस प्लस, इसमें क्या होगा? आकर्षण। क्या होगा बच्चा? अट्रैक्शन होगा, आकर्षण होगा। ये कूलाम का ये पहला नियम था, ये आपको भी पता है। अब देखिएगा दूसरा नियम, भाई कूलम साहब ने क्या लिख डाला। दूसरा नियम कूलम साहब ने लिखा है कि दो आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, मान लीजिए कि Q1 और Q2 दो आवेश है, आकर्षण है या प्रतिकर्षण, कोई भी बल लग रहा है, अगर एक प्लस माइनस होगा तो आकर्षण, अगर दोनों माइनस माइनस प्लस प्लस होगा तो प्रतिकर्षण, ये तो सिंपल सी बात है। तो दो आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का परिमाण, ठीक है, दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल का समानुपाती, ठीक है, एफ बराबर, सॉरी दोनों आवेशों के गुणनफल एफ समानुपाती परिमाण, मान लीजिए कि एफ बल लग रहा है, ठीक है, कितना बल लग रहा है जी? एफ बल लग रहा है, तो दोनों करे दो आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का परिमाण, परिमाण मान लीजिए कि एफ है, ठीक है, एफ वेक्टर या एफ परिमाण लग रहा है, दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल का समानुपाती। तो दोनों आवेश Q1 और Q2 है, Q1 और Q2 के गुणनफल का, गुणनफल का समानुपाती तथा दोनों आवेशों के बीच दूरी के वर्ग के बीच, मान लीजिए इन दोनों आवेशों के बीच दूरी जो है आर है, ठीक है, तो लगने वाला बल जो है दोनों आवेशों के बीच दूरी के वर्ग का व्युत्क्रम, दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती, यानी एफ व्युत्क्रमानुपाती होगा वन बटे आर, यानी ऐसे में एफ बराबर आपको मिलेगा Q one into Q two बटे आर का स्क्वायर, क्योंकि दोनों तरफ एफ एफ कॉमन हो गया ना, तो एफ सॉरी एफ जो है वो समानुपाती ऐसे मिलेगा, ठीक है। हाँ, एफ समानुपाती Q one into Q two बटे आर का स्क्वायर, यानी एफ बराबर होगा K into Q one into Q two बटे आर का स्क्वायर, और यही है कूलम का दूसरा नियम। समझ में आ रहा है? से यस या नो my dear student, बिल्कुल जा रहा है आपके माइंड में, बिल्कुल हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट जा रहा होगा। ये कूलाम के दूसरे नियम की व्याख्या करता है ये, हालांकि ये चीज इतना पढ़ना नहीं है, मैं तो बस इतना रिटर्न में ही रखना है। दो चक दो मार्क्स यहां से ये भी तय हो गया जी, यानी अभी तक हमने आज के क्लास में, जी हाँ सिर्फ आज के क्लास में हमने आपके कितने मार्क्स क्लियर कर दिए हैं, आठ मार्क्स ऑलरेडी आपके कवर हो चुके हैं। एक बार सभी बच्चे हाँ ना में जवाब दे, मजा आ रहा है? से यस या नो? ना की तो कोई गुंजाइश ही नहीं है कि मजा नहीं आ रहा होगा, <laughs> एम आई राइट? नहीं, चले आगे बढ़े, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, ठीक है बच्चों, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सब लोग हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना, बस इतनी सी रिक्वेस्ट है, और इस रिक्वेस्ट को हंड्रेड परसेंट आप पूरा करेंगे हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके, साइन इन करके, और वहां पे क्विज खेलिए। एप्लीकेशन पे फ्री क्लासेस भी दी जा रही है, बहुत सारी फ्री क्लासेस है, तो बिल्कुल भी इसमें पीछे ना हटे, पढ़ाई को बेहतर बनाएं और बेहतर बनाने के लिए अपनी क्लासेस को कंटिन्यू करते रहें। नाउ आइए देखिए, यही ची-, यही था जी कूलम का दूसरा नियम, जो अभी अभी हमने आपको शायद उधर बता भी दिया, इसके, इसको बताने की भी जरूरत नहीं है। कूलम के दूसरे नियम के अनुसार हमने क्या बोला कि लगने वाला, लगने वाला जो बल होगा दोनों आवेशों के बीच, दोनों आवेशों के परिमाण के गुणनफल का समानुपाती, परिमाण के गुणनफल का समानुपाती और दूरी के व्युत्क्रमानुपाती, और समीकरण एक और समीकरण को दे-, दो से हमने देखिए यही है ना, एफ बराबर K into Q one into Q two बटे आर का स्क्वायर, वो मिट गया था अभी, कोई बात नहीं, यही चीज अभी आया था ना थोड़ी देर पहले, अभी मैंने पढ़ा भी दिया है अभी, ये कूलाम का दूसरा, ये चीज मैंने पढ़ा दिया है, ये बताने की जरूरत नहीं। जहां हमें पता है कि जहां के एक कांस्टेंट राशि है, नियतांक है, इसका मान मात्रक पद्धति तथा दोनों आवेशों के बीच के माध्यम के ऊपर निर्भर करेगा। माध्य-, मात्रक पद्धति और अच्छा ये इतना और लिख लीजिएगा, याद रखिए, हालांकि मैंने तो उसी पेज में, पीछे वाले पेज में लिखा दिया है ना मैंने सब कुछ, ठीक है। और आप हमारे एप्लीकेशन के थ्रू हमारा नोटबुक भी बनकर तैयार है जी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए। बच्चे देखिए कुछ इस तरह से हमारा नया नोटबुक रेडी हुआ है। अगर आप इस नोटबुक को अपने पास मंगवाना चाहें तो आप हमारे Helpline नंबर पे हमारी टीम से बात कर सकते हैं। ये फिजिक्स का था, ये केमिस्ट्री का था। हमारे यहाँ की खासियत ये है कि हम लोग जब भी नोटबुक देते हैं हैंड रिटन देते हैं, ठीक है, मतलब, अ, प्रिंट, अ, टाइप वगैरह हम लोग नहीं करवाते, हाथों पर बिलीव करते हैं, हाथों से लिखते हैं और हाथों से ही देते हैं और बहुत बेहतरीन ढंग से, जैसे देखिए ये हमारे हाथों से लिखा हुआ है, ये हैंड रिटन नोट्स हम लोग खुद बनवाते हैं और बच्चों को आ, उनके मंजिल तक पहुंचाते हैं, ठीक है। तो आप देखिए दिख रहा है आपको ये प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज, आवेश के गुण, कुछ इस तरह से हमारे हैंड रिटन नोट्स एकदम बिल्कुल बन के तैयार हैं। तो आप बिल्कुल हमारी टीम से बात करके उस नोट को अपने पास मंगवा सकते हैं। से आगे बढ़े, चलो रेडी। अच्छा ये देखिएगा अभी जो हम कर रहे थे कि के एक नियतांक है और इसका मान जो है मात्रक पद्धति, सीजीएस पद्धति में के का मान, देखिए याद रखिएगा कि सीजीएस पद्धति में के की वैल्यू एक होती है और हवा और निर्वात के लिए, ठीक है। जब ये सीजीएस पद्धति होगा तो याद रखिएगा कि याद रखिएगा कि एसआई पद्धति, देखिए दो चीज पूछता पूछता है, वैल्यू ऑफ के, ठीक है, वैल्यू ऑफ के, के का मान अगर आपसे पूछेगा कि भाई सीजीएस पद्धति में के का मान, तो कहेंगे सर एक होता है। आपको पूछेगा एसआई, जिसको स्टैंडर्ड यूनिट बोलते हैं, स्टैंडर्ड यूनिट में के की वैल्यू याद रखिएगा वन बटे फोर पाई इप्सिलॉन नोट, ठीक है, जिसको हम बोल सकते हैं नौ गुणे दस पर पावर नौ। सभी बच्चे अपने कॉपी में नोट करें, ठीक है। आ, इसको इसको बोलते हैं निर्वात की विद्युतशीलता एप्सिलॉन नोट, ठीक है। लिखिएगा सभी बच्चे कि सीजीएस पद्धति में के का मान एक होता है जो हवा और निर्वात के लिए वैल्यूएबल है। सीजीएस पद्धति में के का मान एक होता है जो हवा और निर्वात के लिए वैल्यूएबल है, परंतु परंतु एसआई पद्धति स्टैंडर्ड यूनिट में के की वैल्यू वन बटे फोर पाई इप्सिलॉन नोट होता है, जिसकी वैल्यू नौ गुणे दस पर पावर नौ होती है, और इप्सिलॉन नोट जो है उसको हम बोलते हैं निर्वात की विद्युतशीलता। क्लियर है बच्चा? बिल्कुल आगे बढ़े, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। क्लियर है? चलो, that's very very important topic, पूछता है इस तरह के प्रश्न काफी बार पूछे जाते हैं। अच्छा, नोटबुक के लिए सबको हेल्पलाइन नंबर पता है ना? बिल्कुल पता होगा, और पीछे भी इस वीडियो में आपको बता दिया, सॉरी पीछे भी इस वीडियो में आपको बता दिया गया, पर फिर भी कोई बात नहीं। आइए चलिए सीखते हैं विद्युतीय बल या कूलाम्बिक बल क्या है भाई। बहुत बहुत बेहतरीन सवाल यहां से पूछे जाते हैं कि सर विद्युतीय बल क्या है, किन्हीं दो आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल को विद्युतीय बल या कूलाम्बिक बल कहते हैं। मान लीजिए कि ये Q1 आवेश है और Q2 आवेश है। मान लीजिए कि यहां पर भी Q1 आवेश है और यहां पर भी Q2 आवेश है। अब इसके ऊपर बीच में एक बल लग रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए कि Q1 positive है, Q2 negative है, तो इन दोनों के बीच कौन सा बल लगेगा? आकर्षण बल कहते हैं। कौन सा बल?
आकर्षण बल लगेगा। मान लीजिए कि Q और Q2 के बीच में भी एक बल लग रहा है, लेकिन ये भी निगेटिव है और ये भी निगेटिव है, तो कौन सा बल लगेगा? कहिएगा सर एक ही है तो प्रतिकर्षण बल लगेगा। तो सिंपल सी बात है, जो हमारा ये लैंग्वेज लिखा हुआ है, किन्हीं दो आवेशों के बीच, किन्हीं दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल को ही हम कौन सा बल कहते हैं? इस बल को भी हम विद्युतीय बल कहेंगे, ठीक है, इस बल को भी हम विद्युतीय बल कहेंगे और इस बल को भी हम विद्युतीय बल कहेंगे। यानी Q1 और Q2 दो आवेश है, चाहे वो पॉजिटिव है, निगेटिव है, निगेटिव पॉजिटिव है, पॉजिटिव निगेटिव है, इन दोनों के बीच जो बल लगेगा, इन दोनों के बीच जो बल कार्य करेगा, उसी को हम जो है वो विद्युतीय बल कहते हैं, ठीक है। और इसी को हम कूलाम्बिक बल कहते हैं। दो चक आठ नहीं, दो नंबर और जोड़िए, कितने नंबर क्लियर हो गए आज के क्लास में? आज का क्लास शेयर नहीं करेंगे तो फिर क्या करेंगे आप, ठीक है, शेयर नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? मुझे नहीं लग रहा है कि भाई कोई भी बच्चा ऐसा शेयर करे बच्चे बैठेगा। और याद रखिएगा कि सर जी कूलाम्बिक बल को हम केंद्रीय बल भी कहते हैं। अब सवाल है सर ये कौन सा लफड़ा आपने पैदा किया है कि कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल कहते हैं? आइए चेक करते हैं। Q1 Q2 दो आवेश है और इन दोनों के बीच एक बल लगा F, ठीक है, ये विद्युतीय बल है, कूलाम्बिक बल है। और देखिए इसलिए केंद्रीय बल कहा जाता है क्योंकि ये जो बल है ये दोनों आवेशों के केंद्र से होकर गुजरता है। ये अगर इधर जाना रहे तो ये इधर चल जाएगा, इसको इधर जाना रहे तो इधर चल जाएगा, किधर भी चल जाएगा। ये इधर से जाएगा ऐसे हुए तो ऐसे चल जाएगा, वो उधर से आएगा तो ऐसे चलाएगा। यानी सिंपल सी बात है। देखिए आगे चल के ये प्रश्न आएगा कि कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल कहा जाता है क्यों? क्यों? क्योंकि इन दोनों के बीच लगने वाला जो बल है दोनों आवेशों के केंद्र से होकर गुजर जाती है। यह भी आएगा थोड़ी देर में, आपसे ये प्रश्न पूछा जाएगा अगले पेज में कि कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल क्यों कहा जाता है। दो नंबर का सवाल। कहिए सर सारा दो नंबर वाला यही पर है? जी हाँ, मजा आने वाला है। ये पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हम निचोड़ ला रहे भाई, ठीक है। ये क्लास कोई मजाक नहीं है, मैराथन चल रहा है आपका, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का निचोड़ है आपके लिए, ठीक है। तो यहां पर याद रखिएगा कि कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल भी कहा जाता है क्योंकि इन दोनों के बीच लगने वाला बल जो है आकर्षण या प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों के केंद्र से होकर गुजरती है, इसलिए कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल कहा जाता है। आइए यही प्रश्न हो सकता है अगला पेज पर रह जाए। अच्छा ये बीच में आ गया है, चलो कोई बात नहीं, यहां पर आते हैं। हाँ डायरेक्ट यहां पे कुछ topic I think extra add हो गया है, कोई बात नहीं है। ये दो आवेशों के बीच का मध्य, ये सही है, हाँ यहां तक तो ठीक है। अच्छा, ये अगर दो आवेशों के बीच का माध्यम हवा या निर्वात के अलावा कुछ और हो तो, चलिए ये भी सीख लेते हैं, वो आएगा थोड़ी देर में। यहां तक क्लियर है, यहां तक ठीक है ना कि कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल भी कहा जाता है। थोड़ी देर में ये प्रश्न आएगा कि क्यों हम भाई कूलाम्बिक बल को केंद्रीय बल क्यों कहेंगे, तो इसका सॉल्यूशन याद रखिएगा, क्योंकि दोनों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल जो है दोनों आवेशों के केंद्र से होकर गुजर जाती है। देखिए ना, दोनों आवेशों, ये इधर गुजर गया भाई, ये इधर गुजर गया, केंद्र से ही गुजरा, केंद्रीय बल कहेंगे। इस, इससे पहले कुछ दो तीन पॉइंट है फिजिक्स का, वो देख लीजिए। अगर दो आवेशों के बीच लगने, देखिए अभी अभी हमने क्या पढ़ा कि अगर दो आवेशों के बीच लगने वाला जो ये जो आपका सीजीएस पद्धति में के की वैल्यू एक रखेंगे, क्यों? क्योंकि हवा और निर्वात। अब बोल रहा है कि अगर हवा और निर्वात नहीं हो तब क्या करेंगे, आइए देखिए। हालांकि ये चीज बाद में आना चाहिए, पहले बीच में ला दिया, कोई बात नहीं। अगर दो आवेशों के बीच, बीच का माध्यम हवा और निर्वात के अलावा कुछ और है, क्योंकि यहां पर क्या था, यहां पर हवा और निर्वात था तो के की वैल्यू एक। अब सवाल आ रहा है कि नहीं, हवा और निर्वात के अलावा कुछ और हो तब क्या करेंगे। अगर दो आवेशों के बीच का माध्यम हवा और निर्वात के अलावा कुछ और हो तो एफ की वैल्यू याद रखिएगा वन बटे four pi epsilon naught into Q one Q two Q one Q two बटे आर का स्क्वायर, जहां ई जो है वो माध्यम की परावैद्युतता या विद्युतशीलता अभी अभी। तो याद रखिएगा कि अगर हवा या निर्वात हो तो के की वैल्यू एक, हवा या निर्वात के अलावा कुछ भी हो, ठीक है, तो वैसे कंडीशन में एफ की वैल्यू ये हमने अभी अभी पढ़ा था K into Q one into Q two बटे आर का स्क्वायर, और एफ की वैल्यू अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि एफ के के, के की वैल्यू कि वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नोट भी लिख सकते हैं, यानी ऐसे कंडीशन में, ऐसे कंडीशन में एफ बराबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा वन बटे four pi epsilon naught into Q one into Q two बटे आर का square. This is the right answer of this question, this is the right answer of this question. यहां तक समझ चुके हैं आप। ये भी पूछता है जी ई बराबर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये छोटा सा टॉपिक, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अच्छा, ई आर माध्यम की आपेक्षिक परावैद्युतता ई आर बराबर, हालांकि ये इतना नहीं पूछता है, अगर दो आवेशों के बीच का माध्यम हवा हो तो, चलिए ये दोनों पॉइंट उतना नहीं पूछता, चलिए छोड़िए रहने दीजिए, इस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। बीच में हमने थोड़ा सा एक दो पॉइंट इग्नोर कर दिया, पर कोई बात नहीं है, इसलिए इग्नोर किया कि भाई उतना पूछता नहीं है वहां से प्रश्न। यहां तक समझ में आ चुका है सबको, मजा आ रहा है? से यस या नो? बिल्कुल आ रहा होगा। अब देखिए कुछ पॉइंट है जो आपके लिए फिजिक्स में बहुत जरूरी है। अगर दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल की दिशा दोनों आवेशों की मिलाने वाली रेखा के अनुदिश हो, ठीक है, तो दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल का परिमाण दोनों आवेशों के बीच के माध्यम पर निर्भर करता है। पॉइंट याद रखिएगा, ये मेन पॉइंट है, ये मेन पॉइंट है, और इससे रिलेटेड एक छोटा सा पॉइंट समझिए इस चीज को, आइए सीखते हैं। कहा गया यदि दो आवेशों के बीच Q1 और Q2 दो आवेश है, यदि दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण, क्योंकि इन दोनों के बीच कोई तो बल लगेगा ना, या तो अट्रैक्ट करेगा या तो आकर्षित होगा या तो प्रतिकर्षित होगा, कुछ भी होगा। अगर दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल की दिशा जो भी हो, दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश हो, ठीक है। सिंपल सी बात है कि मान लीजिए कि इन दोनों के बीच मिलाने वाली दिशा ये है तो ऐसे जाएगा, ठीक है, या तो एक और जाएगा या अलग अलग जाएगा। तो कहा गया कि अगर मिलाने वाली मिलाने वाली रेखा मिला सॉरी प्रतिकर्षण बल की जो दिशा है वो दोनों आवेशों के मिलाने वाली रेखा के अनुदिश है, तब क्या कंडीशन बनाएगा बनेगा? कहा गया है दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल का परिमाण दोनों आवेशों के बीच के माध्यम के ऊपर निर्भर करेगा। किस पर निर्भर करेगा बच्चा? एक बार कॉपी में सभी बच्चे लिखेंगे कि यदि दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल की दिशा दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदेश हो तो दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल का परिमाण दोनों आवेशों के बीच के माध्यम पर निर्भर करेगा। किस पर निर्भर करेगा? दोनों आवेशों के बीच के माध्यम पर निर्भर करेगा। That's very important topic for you, that's very important कि भाई जब दोनों के अनुदिश हो, मिलाने वाली रेखा के अनुदिश हो, तो इनका जो प्रतिकर्षण बल, इन दोनों का परिमाण जो है वो दोनों आवेशों के बीच के माध्यम पर निर्भर करेगा। कॉपी में नोट करिए, most important topic, most important topic. हालांकि इस पर मैं दो नंबर नहीं लिखूंगा, you don't worry, जो जो रहेगा उसी में लिखूंगा। नाउ आ जाइए, टू मार्क्स के प्रश्न आ चुके हैं, टू मार्क्स स्पेशल। मैंने बोला था ना कि ये आएगा, अभी आए कभी आए, आएगा तो जरूर भाई, ठीक है। आखिर तुम्हें आना है, आ ही गया भाई, चाहे कितनी भी देर लगी हो। कुलाम्बिक बल को केंद्रीय बल कहा जाता है। आइए सीखते हैं कि क्या रीजन है भाई। बच्चा पार्टी, कुलाम्बिक बल को केंद्रीय बल कहा जाता है। दो आवेशों के बीच Q1 Q2, दो आवेशों के बीच लगने वाला कुलाम्बिक बल की दिशा दोनों आवेश दोनों आवेशों के केंद्र को मिलाने वाली रेखा की ओर होती है। दोनों आवेशों के केंद्र के मिलाने वाली की रेखा की ओर होती है, इसलिए कुलाम्बिक बल को केंद्रीय बल भी कहते हैं। क्यों भाई? सिंपल सी बात है, दोनों आवेशों के केंद्र से, क्योंकि इन दोनों के बीच जो मिलाने वाली, जो इन दोनों के बीच जो कार्य बल कार्यरत हो रहा है वो या तो इधर जाएगा या तो इधर जाएगा। अगर ये इधर जा रहा है तो इधर हो जाएगा, ये इधर जा रहा है तो इधर जा रहा है, अगर ये इधर ही जा रहा है, ये इधर ही जा रहा है, कहीं ना कहीं दोनों के केंद्र से होकर गुजरना ही पड़ेगा। तो दो आवेशों के बीच लगने वाला कुलाम्बिक बल की दिशा दोनों आवेशों के केंद्र को केंद्र की केंद्र को मिलाने वाली रेखा की ओर होती है, इसलिए कुलाम्बिक बल को केंद्रीय बल कहते हैं। और ये हंड्रेड परसेंट फिक्स है, आप प्रीवियस ईयर निकाल के देखिए एक बार, हमें याद रखिएगा कि भाई राहुल सर ने भी कुछ पढ़ाया है, कुछ सिखाया है हमें, कुछ नया चीज, नई तरकीब, नया तर्कस से नया तीर निकाल के दिया है राहुल सर ने, जो बहुत स्पेशल है हमारे लिए, ठीक है। That's very important topic for you कि कुलाम्बिक बल को केंद्रीय बल कहा जाता है और इसका सबसे प्रमुख रीजन क्या होना चाहिए। Am I right? Hope so कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपके माइंड में ये चीज सेट हो रहा होगा। नाउ कुलाम के नियम की सीमा है, लिमिटेशन ऑफ कुलाम्स लॉ, चलिए सीखते हैं। आइए एकदम नई ऊर्जा का संचार। देखो पढ़ना पढ़ाना हर कोई कर लेता है, लेकिन जो इंसान चीजों को मजे में पढ़े, ठीक है, हंसते मुस्कुराते रहे। एक होता है भाई पढ़ना, पढ़ना देखिए हर इंसान की मजबूरी होती है। बहुत सारे ऐसे सौ बच्चे अगर पढ़ने बैठ रहे हैं तो नब्बे की मजबूरी है, सिर्फ दस बच्चा इंसान मतलब अंदर से पढ़ रहा है कि नहीं हमें कुछ सीखना है, हमारे अंदर जज्बा है, हमारे अंदर एक नया जुनून है। तो सीखना जो है, पढ़ना जो है, एक बहुत ही अलग तरह की, क्या उसको बोल सकते हैं, कला है, एक आर्ट है, और इस आर्ट को अपने अंदर संयोग कर रखना सबसे बड़ी कला है। आइए now limitation of Coulomb's law, चलिए सीखते हैं भाई। हमारा लैंग्वेज, हमारा जो तरीका है, हमारा जो पढ़ाने का स्टाइल है, वो बच्चों के, देखिए आपने एक नाम सुना होगा एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक। वो एक ऐसा इंसान था जिसकी सोच और जिसका काम वो आम इंसान के बस की बात नहीं थी, कभी पॉसिबल ही नहीं था, लेकिन हम आपको करवाएंगे इसको possible. Limitation of Coulomb's law, Coulomb के नियम की सीमाएं, आइए चलिए सीखते हैं। कहा गया है कि बहुत बेहतरीन क्लास ये होने वाला है, बच्चा इसमें अगर जितना लाइक करे वो कम है, ऐसी उम्मीद हम आपसे करते हैं, ऐसी कल्पना हम आपसे करते हैं, और उम्मीद है कि इस कल्पना को आप हमें सच करके दिखाएंगे। कूलाम का नियम केवल बिंदु आवेश के लिए मान्य है। अभी आपने बिंदु आवेश के बारे में पढ़ा नहीं है, कुछ ही समय में इसके बारे में भी पढ़ जाएंगे, टेंशन मत लीजिए। कूलाम का नियम केवल बिंदु आवेश के लिए मान्य है। दूसरा कहा गया है, दूसरा कहा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, ठीक है, पहला हो गया, समझ में आ गया। अब ये समझ, ये भले नहीं समझ में आया कि सर ये बिंदु आवेश है क्या, ये हम थोड़ी देर में आपको सिखाएंगे, ठीक है। कूलाम का, कूलाम का नियम केवल स्थिर आवेशों के लिए मान्य है। हमने पढ़ाया था, हमने बताया भी था कि सर जी वेंदर, अच्छा यहां पे भी टू मार्क्स लिख के ले लो भाई, ये सारे आज दो नंबर वाले, ये आज सारे दो नंबर वाले हम आपको करवा रहे हैं। क्वेश्चन भले ओरिजिनल है पर दो नंबर वाले क्वेश्चन है, ठीक है। <laughs> ठीक है, कूलाम का नियम केवल बिंदु आवेश के लिए, टेस्ट चार्ज बोलते हैं, ठीक है, केवल बिंदु आवेश के लिए मान्य है। दूसरा कहा गया, सॉरी वो तो परीक्षण आवेश हो गया। कूलाम का नियम केवल स्थिर आवेशों के लिए मान्य है, इस पर हम डिस्कस करेंगे, you don't worry. बिंदु आवेश क्या है ये थोड़ी देर में पढ़ना है हमें, ठीक है, ऐसा नहीं कि इसको पढ़े बिना हम अपना चैप्टर खत्म कर देंगे। कूलाम का नियम केवल स्थिर आवेशों के लिए मान्य, हमने पढ़ाया था भी, आपको बताया भी था शुरू में कि when the charge is on rest, जब आवेश रुका हुआ हो तो उसका अध्ययन हम स्थिर वैद्युतिकी में कहते हैं, और स्थिर वैद्युतिकी के अंदर ही हमें कूलाम्स का नियम पढ़ना है। यानी सिंपल सी बात है कि कूलाम का नियम जो है वो स्थिर आवेशों के लिए मान्य है, यानी कूलम के नियम में जब आवेश रुका हुआ हो तभी कूलाम का नियम प्रयोग होगा, वरना कूलाम का नियम का कोई प्रयोग नहीं। बात क्लियर।
कूलाम का नियम माध्यम पर निर्भर करता है। भाई किस माध्यम से हम कूलाम का नियम यूज कर रहे हैं, ठीक है, माध्यम आपको पता ही है, ठोस, द्रव, गैस, ठीक है, हवा, कांच, जल, क्या कर रहे हैं। अगर दो आवेशों के बीच की दूरी, difference between each other Q1 and Q2, दो आवेशों के बीच की दूरी 10 पर पावर माइनस पंद्रह मीटर से कम हो तो कूलम का नियम जो है अपनी वैधता, अपनी वैल्यू, अपना रिपुटेशन, अपना रिस्पेक्ट, अपना आत्मसम्मान खो देता है, इसकी कोई वैल्यू नहीं होती है, ठीक है बच्चों। तो कहा गया यदि दो आवेशों के बीच की दूरी 10 पर पावर माइनस पंद्रह मीटर से कम हो तो कूलाम का नियम जो है अपनी वैधता, अपनी वैल्यू, अपना रेपुटेशन, अपना इज्जत जो है गवा देता है। मतलब सीधे सीधे कहिए कि काम में नहीं आता जी, बेकाम हो जाता है, बेरोजगार हो जाता है कूलम का नियम, ठीक है। मतलब इसकी कोई वैल्यू नहीं रहती, इसकी कोई रेपुटेशन नहीं थी। कितने से कम, याद रखिएगा, दो आवेशों के बीच की दूरी यानी Q1 और Q2, अगर हम दो आवेश लेते हैं तो इसकी बीच की दूरी 10 पर पावर माइनस पंद्रह मीटर से कम नहीं होनी चाहिए, यानी 10 पर पावर माइनस सोलह, सत्रह, अठारह इतना नहीं होना चाहिए, वरना कूलम का नियम अपनी वैल्यू, अपने रिस्पेक्ट को खो देता है। आगे आइए, कूलम का नियम सार्वत्रिक नहीं होता, यूनिवर्सल नहीं होता है, ठीक है, याद रखिएगा, कूलम का नियम सार्वत्रिक नहीं होता है, यूनिवर्सल नहीं होता है। यहां तक सीख रहे हैं आप, समझ रहे हैं आप, मजे भी ले रहे होंगे नहीं कि भाई आज तो सर ने पूरा खत्म कर दिया हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, जितना बढ़िया हमने ऑफलाइन क्लासेस में भी कभी सोचा भी नहीं था उतना उससे बेहतरीन आप हमें DREAM CLASSES पे मिल रहा है। और क्यों ना सब्सक्राइब करें, करेंगे जरूर, शेयर भी करेंगे, एम आई राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चा party. Now that's very important topic, ये दो नंबर ना कहेंगे, पांच भी कहिए तो कम है। शुरू करें, विद्युतीय बल और गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना, ठीक है, करें। इलेक्ट्रिक फोर्स और ये क्या मैग्नेटिक नहीं, गुरुत्वाकर्षण बल, हाँ जी ठीक है, एक सेकेंड आप रुकेंगे थोड़ा, फिर हम शुरू करते हैं। हाँ चलिए बच्चे, मजा आ रहा है? हाँ बिल्कुल आ रहा होगा। आइए, विद्युतीय बल और गुरुत्वाकर्षण बल के बीच तुलना। विद्युतीय बल में आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों होता है। हमें पता है कि अगर आप एक नंगी वायर को ऐसे छूते हैं ना, तो पहले ऐसे तो मारेगा एकदम सौ खनखना के, ठीक है, और उसके बाद पहले चिपकाएगा, कहेगा आइए सनम हमें छुइए, और फिर ऐसा झटका मारेगा कि सामने वाली दीवार पे जाके एकदम पोस्टर की तरह चिपक जाओगे, ठीक है। तो गुरुत्वाकर्षण बल में, सॉरी विद्युतीय बल में आकर्षण भी है, पहले बुलाएगा, सटाएगा, फेंक देगा कम से कम सामने वाली दीवार पे। तो गुरुत्वाकर्षण सॉरी विद्युतीय बल में आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों हमें पता है कि भाई गुरुत्वाकर्षण में क्या होगा, खाली आकर्षण, नहीं तो कुछ नहीं, फेंकेगा थोड़ी वो, कभी नहीं। तो गुरुत्वाकर्षण बल में आ, सिर्फ आकर्षण होता है, प्रतिकर्षण नहीं। विद्युतीय बल जो है वो माध्यम पर निर्भर करता है, भाई किस माध्यम से हम विद्युतीय बल को चलाएं, पानी में ज्यादा गति करेगा, कांच में कम करेगा, डिपेंड करता है कि किस में कर रहे हैं। तो सिंपल सी बात है कि विद्युतीय बल जो है वो माध्यम पर निर्भर करता है, लेकिन गुरुत्वाकर्षण बल का माध्यम के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, वो जहां है जैसे वो अपना रहेगा, ठीक है। जहां गुरुत्व गुरुत्व बल है वो आपको अपनी ओर खींचेगा, फेंकेगा कभी नहीं। तो गुरुत्वाकर्षण बल माध्यम पर निर्भर नहीं करता है। विद्युतीय बल का मान गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना में अधिक है, तो सिंपल सी बात है गुरुत्वाकर्षण बल का मान विद्युतीय बल की तुलना में कम होगा। जब एक ज्यादा है तो एक कम होगा, सिंपल सी बात है। हमने कहा गुरुत्वाकर्षण बल के सॉरी विद्युतीय बल का मान गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना में अधिक है, तो हम कहेंगे गुरुत्वाकर्षण बल का मान विद्युतीय बल की तुलना में कम है। विद्युतीय बल जो है वो सार्वत्रिक नहीं होता है, तो सिंपल सी बात है ये यूनिवर्सल होगा, सार्वत्रिक। विद्युतीय बल का विद्युतीय बल जो है आवेश के कारण होता है, तो सिंपल सी बात है कि गुरुत्वाकर्षण बल गुरुत्वाकर्षण बल द्रव्यमान बल के या द्रव्यमान के कारण होता है, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था आपके लिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। और ये क्लास यहीं पे हम रखते हैं, एक क्लास और होगा आपका, और अगला क्लास वो आपके कमेंट पर डिपेंड करेगा कि आप जितना ज्यादा कमेंट करेंगे। मैं नीचे कमेंट बॉक्स चेक करते रहता हूँ कौन बच्चा क्या लिख रहा है, रिप्लाई करूं या ना करूं पर चेक जरूर करता हूं और याद जरूर करता हूं कि फलना नाम का बच्चा ने ये कमेंट किया है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास अगर आप चाहते हैं कि बहुत जल्दी हो तो बहुत बेहतरीन ढंग से कमेंट कर दीजिए कैसा लगा ये वीडियो, कितना खुश हैं आप हमारे से, और I hope कि नेक्स्ट वीडियो हम आपके लिए जल्द लेकर आए। Okay, bye bye and take care.